Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो काशी से मैं पहुंच गई थी Ayodhya. तो ये है मेरा रूम। वहाँ पर उस दिन रूम्स ही अवेलेबल नहीं थे, बड़ी मुश्किल से ही रूम मिला था, जिसके लिए हमने four thousand five hundred rupees per day पे किया था। वहाँ से होटल से ही हमें कहा गया था पास में ही बहुत अच्छा रेस्टोरेंट है जहाँ जाकर हम खाना खा सकते हैं, क्योंकि उस होटल का जो रेस्टोरेंट था अभी स्टार्ट नहीं हुआ था। तो यहाँ पर हम खाना खाने आ गए थे। ये थाली का कॉस्ट था वन फिफ्टी रुपीज़ पर थाली, जिसमें अनलिमिटेड फूड था और ये खाना बहुत टेस्टी था। ये है मानस भवन होटल। यहाँ पर ना उस दिन रूम्स अवेलेबल नहीं थे, इसलिए हमने पास की ही होटल में रूम ले लिया था। लेकिन यहाँ का खाना बहुत अच्छा है, आप जब भी जाए तो यहाँ पर रूम ले सकते हो, खाना भी ले सकते हैं। खाना खाने के बाद हम फिर से रूम आ चुके थे और थोड़ा रेस्ट करने के बाद शाम को हम रेडी हो चुके थे मंदिर जाने के लिए, क्योंकि दिन में बहुत धूप था तो हमने मंदिर जाना प्रेफर नहीं किया। ये शाम को हम लोग निकल चुके हैं, मैं और मम्मी, अराउंड फोर ओ क्लॉक दर्शन के लिए। तो ये हम लोगों ने टमटम की थी। टमटम वाले ने हमें फिफ्टी या सिक्सटी रुपीज़ कुछ चार्ज किया था मंदिर तक पहुंचाने के लिए। उस दिन काफ़ी भीड़ थी। ये जो लाइन आप देख रहे हैं ना, ये खाने के लिए है। यहाँ पर फ्री में खाना डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है, ये उसी की लाइन है। फिर ये है Ayodhya का जो जंक्शन है ना, रेलवे जंक्शन, वो था। वहाँ पर उस रूट पे काफ़ी भीड़ थी। वहाँ पे काफ़ी सारे होटल्स भी है छोटे छोटे, लेकिन उतने अच्छे क्वालिटी के नहीं है जैसा कि हम लोगों को चाहिए था, इसलिए हम लोगों ने वहाँ पर प्रेफर नहीं किया था। फिर टमटम वाले भैया ने ना हमें काफ़ी दूर उतार दिया था, क्योंकि उन लोगों को पुलिस वाले ना अलाउड नहीं कर रहे थे अंदर जाने के लिए। तो हम लोग यहाँ से वॉकिंग ही गए थे। यहाँ पर ना रास्ते में आप देखेंगे तो बिरला टेम्पल, हॉस्पिटल और बाकी सारी जो सुविधा है वो मंदिर के पास ही आप लोगों को अवेलेबल होती है, अगर कुछ केस इन केस कुछ इमरजेंसी हो तो उसके लिए। तो यहाँ पर ना जगह जगह पे खाना डिस्ट्रीब्यूट होता रहता है, तो उसी के लिए काफ़ी लाइन लगी रहती है। तो आप ये मत समझिएगा कि ये जो है कि मंदिर की लाइन है, नहीं, ये खाने की भी लाइन होती है। सामने की साइड आप देख रहे हैं ना रेड कलर का, वो बिरला टेम्पल था। फिर हम पहुँच चुके थे ये मंदिर के गेट पर, जो कि है एंट्रेंस गेट। यहाँ से हमने देखा काफ़ी भीड़ थी, आप देख ही सकते इतना पब्लिक था ना। और पुलिस वाले भैया ने हमें बताया कि दो दिन पहले तक ना, जब हम आए उसके एक दिन पहले तक सॉरी, यहाँ पर ना तो होटल रूम्स मिल रहे थे, ना ही कुछ खाने को मिल रहा था। इवन तो खाना भी ख़त्म हो चुका था, लोगों ने बिस्किट खाकर भी दिन गुजारे हैं। जी हाँ, तो फिर जिस दिन हम पहुँचे और हमें लकीली बहुत अच्छा होटल भी मिल गया और काफ़ी अच्छा फूड का ऑप्शन भी मिल गया। और होटल वाली आंटी ने ना उन्हें कॉल करके पहले ही हम लोगों की दो थाली बुक करने के लिए कह दिया था। और ये जो होटल है ना, हमें रिक्शा वाले भैया ने ही ढूंढ कर दिया था, उन्हें उन्होंने ही सजेस्ट किया था। तो अगर आपको भी होटल नहीं मिल रहा है प्री एडवांस बुकिंग के लिए, तो आप भी ऑटो वाले भैयाओं को कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। मंदिर के अंदर फ़ोन अलाउड नहीं था, इसलिए मैंने लॉकर रूम में सबमिट कर दिया था। दर्शन करने आ के आने के बाद मैंने लॉकर रूम से वापस से मोबाइल लिया, तब मैं कुछ फ़ोटोज़ और वीडियोज़ बना पाई। तो यहाँ पर हम लोगों ने बाहर आकर ही फ़ोटोज़ और वीडियो बनाए थे। तो बाहर आने के बाद हम लोगों ने थोड़ा बहुत मार्केट एक्सप्लोर किया, क्योंकि मम्मी को कुछ गिफ्ट्स लेने थे अपनी फ्रेंड्स और फैमिली को देने के लिए। उसके बाद हम लोग ये भरत राम जी के रेस्टोरेंट में गए, लेकिन यहाँ पर लस्सी अवेलेबल नहीं था, ना ही कुछ अच्छा ठंडा था, तो हम लोग वापस बाहर आ गए और हमने बाहर आकर पिया था ये लेमन सोडा। नो डाउट ये सोडा बहुत ही अच्छा था और बहुत टेस्टी था, मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया। नो डाउट Ayodhya जो है बहुत अच्छी तरह से डेवलप किया है गवर्नमेंट ने। हम लोग फिर से पहुंच चुके थे रेस्टोरेंट में, जहां पर हमने सुबह खाना खाया था। ये जो नीचे वाला रेस्टोरेंट है ना, यहाँ पे साउथ इंडियन फूड सर्व होता है। तो मम्मी ने कहा शाम को इतना थाली नहीं खाना है, तो कुछ लाइट ही खाते। फिर हम लोगों ने ये साउथ इंडियन फूड ऑर्डर किया था। फिर हम लोग रात को होटल पहुंच के रेस्ट किया। दूसरे दिन सुबह उठकर हम लोग फिर से रेडी हो गए और निकल चुके थे, क्योंकि मम्मी को देखना था सरयू नदी और बाकी का जो चीज़ें था वो भी एक्सप्लोर करना था। तो हम लोग जब सुबह सुबह पहुँचे ना तो काफ़ी अच्छा माहौल था, बहुत सारी पब्लिक रोड पर थी, ऐसा लग ही नहीं रहा था मॉर्निंग के फाइव थर्टी या सिक्स ओ क्लॉक, सिक्स ओ क्लॉक के अराउंड हम गए थे, तो सिक्स थर्-, सिक्स ओ क्लॉक हो रहा है। फिर यहाँ पर हम लोगों ने बहुत अच्छे से ये एक्सप्लोर किया, यहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ वगैरह निकाली। फिर हम पहुँच गए सरयू नदी के तट पर। यहाँ पर ना घाट भी बहुत अच्छे से बनाए हैं, छोटे-छोटे, जो मेन नदी है वहाँ से छोटे-छोटे घाटों में पानी को जो है कन-, आ, कन्वर्ट किया गया है घाट के रूप में। तो यहाँ पर ना हम सरयू नदी के तट पर जैसे ही पहुँचे ना, तो हम लोगों ने सबसे पहले तो एक्सप्लोर किया। तो ये मेरी मॉम जो है ना पहले तो देखने जा रही थी कि घाट पर कैसा क्या सीन है, पर यहाँ पे बहुत पब्लिक थी और सब लोग नहा रहे थे। फिर मेरी मॉम बोली चलो च-, आगे चलकर देखते। फिर हम लोग वहाँ पर थोड़ा आगे गए तो हमने देखा बहुत अच्छा है। अब मैं तो मूड में नहीं थी कि मुझे स-, नदी पर नहाना है, लेकिन मेरी मॉम ने जैसे ही यहाँ पर देखा ना कि काफ़ी सारी लेडीज़ भी नहा रही थी, कर रही थी, फिर मेरी मॉम का तो मूड ही सडनली चेंज हो गया कि नहीं मुझे भी नहाना है। फिर वहीं से हम लोगों ने, क्योंकि हम कपड़े कैरी नहीं कर रहे थे, तो हमने वहीं से कुछ कपड़े खरीदे, जैसे कि कुर्ता और बॉटम्स मॉम के लिए। और फिर मम्मी ने फटाफट चेंज किया। पीछे चेंजिंग रूम काफ़ी अच्छे बनाए हैं गवर्नमेंट ने, मतलब काम तो बहुत अच्छा किया है Ayodhya में, नो डाउट। फिर यहाँ पे देखिए आंटी जो है दिए छोड़े, हमने भी छोड़े बाद में। ये मेरी मॉम ने देखिए फटाफट से कुर्ता चेंज किया, बॉटम चेंज किया और फिर गई थी नदी में डुबकी लगाने के लिए। मेरी मॉम बोल रही थी पता नहीं मैं बाद में आ पाऊँ या नहीं आ पाऊँ, तो मुझे तो अभी नहा कर ही जाना है सरयू रिवर में। तो फिर ये देखिए मेरी मॉम तो अंदर चली गई थी, बढ़िया तरीके से नहा ली, बढ़िया डुबकी वगैरह लगा ली। और मुझे नहीं पता था कि मेरी मॉम को इतने अच्छे से स्विमिंग आती है। तो आप देख ही सकते हैं मेरी मम्मी पानी में बहुत इंजॉय कर रही थी और इनका स्विमिंग स्किल देखो, मैं भी एकदम शौक हो गई थी स्विमिंग स्किल इनका देखकर। फिर हम लोग बाहर आए, मम्मी ने फटाफट से चेंज किया नदी में से बाहर आने के बाद। फिर हमने यहाँ पर दिए लिए, मम्मी ने दो दिए लिए थे एक्चुअली।
तो पहले मम्मी ने अपना वाला दिया लिया, उसे वो अंकल से, माचिस तो हमारे पास थी नहीं, वो अंकल से ही जला कर लिया था दीपक। और फिर उसके बाद मम्मी ने अपना वाला दिया जो है वो छोड़ दिया था नदी में। ये देखिए यहाँ पे मम्मी ने यहाँ पे कुछ मतलब शिवलिंग वगैरह जैसे और कुछ पत्थर रखे हुए थे, उसकी पूजा सभी कर रहे थे, तो मम्मी ने और मैंने भी की थी। ये मम्मी ने दिया छोड़ने के बाद फिर मम्मी ने बोला कि अब तू दिया, तू भी दिया छोड़ दे, तो फिर मैंने भी अंकल से फटाफट से दिया जला कर लिया यहाँ पर। और फिर मैंने भी अपना जो दिया था वो पानी में छोड़ दिया, क्योंकि मैं नहाई तो नहीं थी सरयू नदी में, पर फिर भी दिया छोड़ दिया था और मैंने थोड़े से छींटे डाल दिए थे। बट यहाँ पर एक ट्विस्ट है, वो आपको लास्ट में पता चलेगा, तो देखते रहिए मेरे वीडियो को कि मैंने सरयू नदी में नहाया या नहीं। फिर वहाँ से दिए वगैरह छोड़ के हम लोग बाहर आ गए और थोड़ा सा यहाँ पर ना Ramayana जो है वो म्यूज़ियम टाइप बनाया है। तो ये पूरा जो स्ट्रीट आप देख रहे हैं ना, यहाँ पर Ramayana के डिफरेंट डिफरेंट यहाँ पर इन लोगों ने फ़ोटोज़ ऐसे पोर्ट्रेट किए हैं वॉल्स पर, तो ये बहुत ही सुंदर है। जब भी आप जाए ना तो इस इस रूट पर जो रोड है ना, इस पर वॉकिंग जाइएगा, बहुत सुंदर है। तो यहाँ पे हमने कुछ कुछ मतलब थोड़ी दूर तक एक्सप्लोर किया। फिर मॉम को ठंडी लग रही थी तो हमने सोचा चाय पी ले। फिर यहाँ पर आकर हमने चाय पी, चाय बहुत टेस्टी थी। चाय पीने के बाद ना यहाँ पे बहुत सारे मंकीज़ थे, तो मैंने सोचा उन्हें बिस्किट दे देती हूँ। तो मैंने बिस्किट के पैकेट्स खरीदे <laughs> और मंकीज़ को बुला रही थी, लेकिन ये भैया जो है ना शॉपकीपर, ये लोग डंडा लेकर बैठे रहते हैं, तो ये लोग इनके डर के कारण ना मंकीज़ आ नहीं रहे थे। फिर भैया ने बोला आप यहीं पर रख दो, मंकीज़ आकर बाद में खा जाएंगे। फिर हमने नोटिस किया कि अपोजिट साइड पर भी एक बहुत अच्छा घाट था जहाँ पर इतनी भीड़ भी नहीं थी, पब्लिक बिल्कुल नहीं थी। आप लोग यहाँ पर भी प्रेफर कर सकते हैं नहाना, ये बहुत अच्छा घाट है और ज़्यादा भीड़ नहीं है, कुछ नहीं है। बट और चेंजिंग रूम नहीं दिखा, बट यहाँ पर ये एक डिसएडवांटेज था। फिर मम्मी यहाँ पर भी थोड़ी देर बैठी, फिर मम्मी को बहुत भूख लगने लगी थी, मुझे भी, तो हमने सोचा ब्रेकफास्ट कर लिया जाए। तो हम फटाफट से इधर गए थोड़ा आगे की साइड, और यहाँ पर ना देखिए पकोड़े अंकल जो है वो गरम-गरम बना रहे थे, आलू और प्याज की पकौड़ी थी, तो हमने वही लिया, और क्योंकि बाकी कुछ ऑप्शन नहीं था वहाँ पे, वो खा लिया थोड़ा और थोड़ा सा और घूमा, एक्सप्लोर किया। उसके बाद ना हमने ऑटो किया सीधा ये जो Ramayana म्यूज़ियम था ना उसी रोड पर से अपने होटल तक के लिए। यहाँ पर ये जो मतलब छोटे-छोटे बैटरी वाले ऑटोज़ होते हैं ना, ये गवर्नमेंट ने स्टार्ट किए हैं, लेकिन ये लोग ना यात्रियों को छोड़ते ही नहीं है, ये उनसे भी पैसा चार्ज करते हैं। और ये आप देख रहे हैं कलरफुल पिलर्स, ये मुझे बहुत अच्छे लगे। मतलब गवर्नमेंट ने नो डाउट यार बहुत अच्छा काम किया है डेवलपमेंट में। बस बात यही है कि अब पब्लिक ऐसा ही रहने दे तो बहुत अच्छा है, क्योंकि पब्लिक ना बहुत ख़राब करती है चीज़ों को। ये तो मैंने नोटिस किया है कि अगर आप देखेंगे ना तो सभी दूर वो कहीं पर भी बैठ जाते हैं, पेड़ पौधे तोड़ने लगते हैं, तो ये ख़राब है। ये गेट जो है ना, ये मेन गेट है Ayodhya में एंट्री का। ये गेट मुझे बहुत अच्छा लगा, बहुत सुंदर बनाया है ये गेट, तो इसलिए मैंने ऑटो वाले भैया जैसे ही दूसरी दो लड़कियां थी हमारे साथ उनको उतार रहे थे, तो मैंने सोचा क्यों ना एक फ़ोटो और वीडियो बना लिया जाए छोटा सा। तो मैंने इस गेट को कैप्चर करने के लिए थोड़ा सा ऑटो से उतर गई थी, वो पैसे ले रहे थे तब तक। फिर यहाँ से हम लोग निकल चुके थे और फिर सीधा अपने होटल पहुँच चुके थे, क्योंकि होटल जाकर हमको फिर से चेकआउट वगैरह बहुत सारी फॉर्मेलिटीज़ थी, वो सारी करनी थी। तो यहाँ पर ना मैंने मानस भवन का आप लोगों को नंबर दे दिया है, आप जाने के पहले यहाँ बुकिंग कर सकते हैं। फिर हम लोग ना होटल से बाहर यहाँ पर पुष्प वाटिका और बहुत सारी चीज़ें हैं बाकी थी एक्सप्लोर करने के लिए, तो वहाँ पर हम पहुँच चुके थे। तो ये थी पुष्प वाटिका। यहाँ पर इतने सुंदर और इतने कलरफुल फ्लावर्स हैं ना कि मैंने कभी नहीं देखे। इतने सारे फ्लावर्स एक साथ और इतने अच्छे से मेंटेन किया हुआ है ना ये गार्डन। यहाँ पर बहुत धूप थी, जिसकी वजह से यहाँ पर ना आपको दिख रहा है पूरा गार्डन सूखा पड़ा है, नहीं लेकिन ऐसा नहीं है। वहाँ पर जो माली थे ना वो कंटिन्यूसली वन बाय वन सभी दूर पानी डाल रहे थे और यहाँ पर बहुत सारी पब्लिक आ गई थी। मतलब हमारे जाने के बाद तो इतनी पब्लिक आ गई थी, कुछ स्कूल के बच्चे थे वो लोग भी आए हुए थे। और ये रे पूरे गार्डन में हम लोगों ने बहुत टाइम स्पेंड किया, मैंने और मॉम ने, क्योंकि हमारी बस में वैसे भी थोड़ा टाइम था। तो यहाँ मैं और मॉम एक दूसरे के वीडियोस बना रहे थे एक्सप्लोर करते करते कि हम लोग यहाँ पर घूमने आए। तो आप भी जब भी जाए ना पुष्प वाटिका ज़रूर जाइएगा। और इसी के पुष्प वाटिका पास में ही एक चौपाटी जैसा भी है जहाँ पर कि लोकल फूड आपको मिल जाएगा, टपरी वगैरह जो भी आप बोलते हैं स्टॉल टाइप। और उसी के पास एक बहुत अच्छा घाट भी है। घाट के पीछे ही ना बहुत अच्छा एक होटल मैंने आइडेंटिफाई किया था, क्योंकि हमें पहले नहीं पता था कि यहाँ पर इतना अच्छा होटल है, अदरवाइज़ मैं वही बुक करती। तो ये जो होटल है ना बिल्कुल घाट के बैक साइड पे है, तो मुझे बहुत अच्छा लगा। तो नेक्स्ट टाइम अगर आप लोग जा रहे हैं या मैं भी जाऊंगी तो मैं वही होटल प्रेफर करूंगी। नाम तो मुझे याद नहीं है, बट मैं ट्राई करूंगी कि मैं बाद में ब्लॉग को एडिट करके वहाँ पर डाल दूँ। फिर क्या था, इतना पुष्प वाटिका वगैरह में सब दूर घूमने के बाद मुझे बहुत गर्मी लग रही थी, तो मैंने सोच डिसाइड किया कि मैं भी नहा लेती हूँ। तो मैं भी सीधे सरयू नदी में चली गई। पीछे की साइड आप जो होटल देख रहे हैं ना, ये वही है जिसकी मैं बात कर रही हूँ। ये बहुत सुंदर होटल है और आप रूम्स देख रहे हैं ना, एकदम मतलब नदी के पास ही है, तो मुझे बहुत अच्छा व्यू लगा। नाइट में सोचे कितना अच्छा लगता होगा। फिर यहाँ पे ना मुझसे तो पानी से निकलने की इच्छा ही नहीं हो रही थी। मैं काफ़ी टाइम तक इंजॉय करती रही पानी में। मैंने काफ़ी टाइम स्पेंड किया, ऑलमोस्ट थर्टी टू फोर्टी मिनट्स में पानी में ही रही, क्योंकि बहुत गर्मी लग रही थी इतना धूप में घूमने के बाद। मैं वैसे तो पूरी तरह से टैन हो चुकी थी, बट पानी में जाने के बाद बहुत अच्छा लग रहा था। तो मैंने यहाँ पर नहाने के बाद अच्छे से फिर मैंने ड्रेस वगैरह चेंज कर ली, क्योंकि हमारी बस थी। मम्मी ने बोला चल वापस आ जा, हमें खा, क्योंकि खाना भी खाना था। तो फिर हम लोगों ने ज़्यादा कुछ खाया नहीं था सुबह से, सिर्फ थोड़ा बहुत ही स्नैक्स वगैरह ही खाया था। तो हमने सोचा कि चलो फिर से अभी हम लोगों को डिनर ही कर लेते, क्योंकि बस के टाइम पर पता नहीं कुछ मिले या नहीं मिले। तो हम लोग यहाँ से निकलने के बाद सीधा बाहर गए, वहाँ पे एक बहुत अच्छा रेस्टोरेंट था, वहाँ पर हमने डिनर किया और शाम के टाइम हमारी बस आ चुकी थी। फिर बस से हम लोग निकल चुके थे और ये देखिए हमारा Ayodhya का जो ट्रिप था वो ख़त्म हो चुका है।
प्लीज़ इस ब्लॉग को लाइक और शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ऐसे और वीडियोस के लिए। See you in the next blog, bye bye.